Hello my dear students, good morning. आज हम लोग objective पढ़ेंगे। जैसा कि आप जानते हैं कि आईएससी के एग्ज़ाम में साठ प्रश्न पूछे जाते हैं, उसमें से मुझे पचास का जवाब देना होता है। इसे हल करने का हमारे पास चार मेथड है। पहला बाय ऑप्शन हल करेंगे, दूसरा बाय कॉमन सेंस, तीसरा बाय प्रोसेस, चौथा किसी तेज स्टूडेंट का कॉपी दिख जाना चाहिए। पचास अगर आपके आईएससी का एग्ज़ाम में साठ क्वेश्चन आए हैं, उसमें से मेरे अकॉर्डिंग मान के चलो ना, तो चौदह से पंद्रह क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो बाई कॉमन सेंस से बनता है। बाई कॉमन सेंस आप देखोगे आंसर क्लिक हो जाएगा। चौदह पंद्रह से बीस क्वेश्चन ऐसे होते हैं जिससे आप देखोगे आंसर क्लिक, लेकिन उसमें से पाँच से सात क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो बाई ऑप्शन बनते हैं, और उसमें से मात्र दस क्वेश्चन ही ऐसे होते हैं, दस बारह क्वेश्चन जिससे आप बाई प्रोसेस बनाएंगे। उसमें कोई ट्रिक टेक्निक काम नहीं करेगा, उसमें एक ही ट्रिक लगेगा जिसका नाम है बाई प्रोसेस। और बाई प्रोसेस का मतलब आपको हल करना पड़ेगा। जैसे कि हम टाइम वेस्ट ना करेंगे, डायरेक्ट सवाल करवाएंगे। जैसे कि पहला सवाल आपके सामने है, ये सवाल है sine inverse x minus one x plus one है, sec inverse x plus one x minus one what. जब भी इनवर्स का बड़ा सवाल आवे तो वो लॉजिक पे सेट होता है। और देखिए बहुत सारे बच्चे हैं बिना सोचे समझे क्या करते हैं, ये सेक इनवर्स को साइन इनवर्स में कन्वर्ट कर देते हैं, इसे एक्स मान लेते हैं, इसे वाई, और हल करते हैं और खुद पैर पे कुल्हाड़ी मार लेते हैं। ऐसे ऐसे कई सवाल होते हैं एग्जाम में जो आपका टाइम को वेस्ट कर सकता है। तो उन सवालों को कैसे हल करेंगे यहाँ देखते हैं। पहला, sine inverse x plus cos inverse x बराबर फाइव बाई टू होता है, पार्ट थ्री में मैंने पढ़ाया था। Sec inverse x plus cosec inverse x बराबर भी पाई बाई टू होता है। ये तीन फार्मूला तो याद होना चाहिए। Tan inverse x plus cot inverse x बराबर पाई बाई टू होता है। लेकिन ये पाई बाई टू कब होता है? जब थीटा थीटा सेम हो। जब थीटा क्या हो? सेम हो। अब मेरे पास इसे बनाने का दो उपाय है। साइन इनवर्स को या तो आप कॉसेक इनवर्स में कन्वर्ट करो या साइन इनवर्स को छोड़ दो, सेक इनवर्स को आप कॉस इनवर्स में कन्वर्ट करो, किसी एक को कन्वर्ट करो। जैसे देखो ये साइन इनवर्स को हम कॉस कॉसेक इनवर्स में कन्वर्ट कर रहे हैं, तो साइन इनवर्स का उल्टा होता है कॉसेक इनवर्स, तो x minus one x plus one है तो उल्टा करेंगे तो ये ऊपर चला जाएगा और ये नीचे वन। साइन इनवर्स का उल्टा कॉसेक इनवर्स, तो इसका हमने उल्टा कर दिया। अब बताओ भाई, cosec inverse x plus sec inverse x, क्या इसका theta x plus one x minus one, इसका भी थीटा सेम सेम आया? तो आप बताओ cosec inverse x plus sec inverse x अगर थीटा थीटा सेम हो तो इस सवाल का मान उत्तर क्या होगा? Pi by two. आप कहोगे सर पाई बाई टू क्यों होगा? क्योंकि sec inverse x plus cosec inverse x पर पाई बाई टू तभी होता है जब थीटा थीटा क्या हो सेम। तो cosec inverse x plus sec inverse x बराबर क्या पाई बाई टू होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग बढ़ेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल। जैसे देखो अब इसमें हमें बताना क्या है, देखो तो साइन है sec inverse x plus cosec inverse x का मान क्या होगा। I S C 2018 का सवाल है, थीटा थीटा सेम है तो आप कहोगे sir sec inverse, sec inverse x plus cosec inverse x का मान पाई बाई टू होगा और साइन नब्बे डिग्री का मान क्या होता है दोस्त, वन। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आप जहाँ भी पढ़े होंगे मैथ या आप हमसे पढ़े होंगे तो एक बात हमेशा ध्यान रखिएगा, ये मैथ एनसीईआरटी का बुक का है। ये जो मैथ है एनडीए एयरफोर्स नेवी हर एग्जाम में आया हुआ है। कुछ बच्चे इसे x मान लेते हैं और इसे y मानते हैं और x माइनस वाई का फॉर्मूला लगा के हल करते हैं और वो अपना टाइम को वेस्ट कर देते हैं। और ऐसा ऐसा अगर सवाल एग्जाम में आ गया ना पाँच को, तो आपका हालत ख़राब हो जाएगा। तो आइए इन सवालों को कैसे करते हैं एग्जाम में। ये मेरा सवाल है इतना बड़ा व्हाट, हम क्या करते हैं, putting value getting answer, x बराबर वाई बराबर वन मान लेते हैं, आप मान सकते हो, ठीक है, x बराबर वाई बराबर वन। तो हम मान लिए x बराबर वाई बराबर वन, x का भी मान वन है y का भी मान वन, तो x का मान वन y का मान वन बटा वन डैट मीन्स वन। चलो हम एक लाइन बढ़ा दिए, पर objective में आपको इतना भी नहीं करना, बट x का मान वन y का मान one, one minus one zero, और x का मान वन y का मान एक का एक कितना दो। नेक्स्ट हम बढ़ते हैं थोड़ा सा, टेन वन बटा वन कितना वन, जीरो, ऊपर जीरो नीचे दो से भागा देंगे क्या आएगा जीरो। टेन इनवर्स बेटिंग करेगा टेन का, टेन में कितना डिग्री का मान एक होगा तो आप कहोगे सर पैंतालीस डिग्री। टेन इनवर्स बेटिंग करेगा टेन का, टेन में कितना डिग्री का मान जीरो, पाई बाई फोर में जीरो घटाओगे आपका क्या आएगा पाई बाई फोर। अगर मेरी बात मानो ना यार, अगर आप इसे सॉरी अगर आप इसे प्रोसेस से बनाओगे ना तो पक्का पाँच मिनट टाइम लगेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब इस क्वेश्चन को देख लो, cos inverse minus one by two का मान। अब बताओ इसमें कोई जान है क्या, लेकिन ये हर साल एग्जाम में आया है। कोई भी पेपर आप उठा लो, 2020 का आप उठा लो, 19 का उठा लो, 18 का उठा लो, हर साल ये एग्जाम में आया। क्यों आया है? क्योंकि इसमें एक प्लस पॉइंट है। इस सवाल इस सवाल में फ़र्क है। हम पार्ट वन में पढ़ाए थे कि tan inverse sec in tan inverse cosec inverse और साइन इनवर्स का अगर एंगल नेगेटिव हो, माइनस को बाहर कर देंगे एंगल पॉजिटिव, मतलब माइनस रूट थ्री अब हो गया प्लस रूट थ्री। लेकिन cos inverse sec inverse cot inverse का अगर एंगल नेगेटिव हो तो पाई में घटाने पे एंगल पॉजिटिव, ये जो माइनस वन बाई टू है हो गया प्लस वन बाई टू।
और ये जो माइनस थ्री है, माइनस रूट थ्री है, वो हो गया प्लस थ्री माइनस निकालने पे। अब बताओ कॉस इनवर्स बेटिंग करेगा कॉस का, कॉस में कितना डिग्री का मान एक बटा दो, आप कहोगे सर साठ डिग्री, साठ डिग्री का मतलब पाई बाई थ्री। हम कहेंगे बताओ टेन इनवर्स बेटिंग करेगा टेन का, टेन में कितना डिग्री का मान रूट थ्री, तो आप कहोगे सर साठ डिग्री, साठ डिग्री का मतलब पाई बाई थ्री। जब थ्री पाई में से एक पाई घटाओगे तो क्या आ जाएगा two pi by three. Option में देखो भाई है, कहोगे यस सर। इस सवाल का देखो minus pi by three answer कहीं पे है नहीं है, चलो हम इसी को बना देते हैं option, minus pi by three इस सवाल का उत्तर होगा। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन, इस सवाल को आप देखना भाई काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल है। ये सवाल आपका हर साल आया हुआ है, चाहे आप 2020 का पेपर देख लो, चाहे आईएससी 2013 देख लो, 12 देख लो, और अक्सर बच्चे इसका आंसर रट के जाते हैं। अगर हम इसे प्रोसेस से बनाएंगे ना तो पक्का एक पेज में जाएगा और हो सके तो आपका आंसर भी नहीं आएगा। लेकिन एज ए अगर मैं स्टूडेंट सोचूं तो इसे ऑप्शन से हम बनाएंगे। कैसे देखो, ये सवाल इतना बराबर पाई बाई टू है, एक्स का मान। अरे भाई एक्स का मान कह रहा मतलब ये चारों में से तो कोई एक ही ऑप्शन होगा और हर ऑप्शन में one by two, one by two, one by two common है। तो हम चेक कर लेंगे एक्स बराबर वन बाई टू पे क्या एक्स का मान वन बाई टू रखने पे ये लेफ्ट बराबर राइट होगा। अगर x का मान वन बाई टू रखने पे अगर ये लेफ्ट बराबर राइट हो, इसका मतलब x बराबर वन बाई टू को संतुष्ट करेगा। अगर x बराबर वन बाई टू रखने पे ये लेफ्ट बराबर राइट नहीं हुआ, इसका मतलब है कि x वन बाई टू नहीं है होगा, इसका मतलब वन बाई टू के कारण ये गलत, ये गलत, ये गलत, इसका मतलब ऑटोमेटिक ये आंसर होगा। मेरे पास ये लॉजिक। आइए मैं चेक कर लेता हूँ। साइन इनवर्स मैं डायरेक्ट यहाँ पे लिखूंगा वन बाई टू रखो, अगर एक करोड़ में से आधा करोड़ घटाओगे तो कितना बचेगा, आधा crore, sorry minus two sine inverse, इतना भी डिटेल मैं नहीं करूँगा। एक्स, एक्स का मान कितना रखना, वन बाई टू। आप मुझे बताओ साइन इनवर्स बेटिंग करेगा साइन का कितना डिग्री का मान वन बाई टू, कहोगे सर तीस, सॉरी हाँ तीस, इसको कहोगे सर ये तो होगा सर तीस, तीस का मतलब पाई बाई सिक्स। क्या बब्बू जब इसे आप घटाओगे तो क्या कभी भी पाई बाई टू आएगा? इसका मतलब है कि ये जो पाई बाई टू इसको हल करने पे ये पाई बाई टू के बराबर नहीं होगा, मतलब इस सवाल का जो है इसमें वन बाई टू रहने के कारण ये गलत है, वन बाई टू के रहने के कारण ये गलत है, ये गलत है, तो इस सवाल का उत्तर ऑटोमेटिक सी होगा। अगर आपको बिलीव नहीं है ना दोस्त, तो आप x बराबर सी इसमें रखो और चेक करो क्या ये लेफ्ट बराबर राइट आता, आराम से आएगा। देखो जैसे x का मान यहाँ पे जीरो रखेंगे तो एक में जीरो घटाएंगे एक आएगा, और साइन में कितना डिग्री का मान एक होता है तो आप कहोगे सर पाई बाई टू।
Minus two into sine inverse x का मान कितना रखना, जीरो। तो साइन में कितना डिग्री का मान जीरो, कहोगे सर जीरो डिग्री। अब बताओ टू गुना जीरो और यहाँ बगल में क्या है पाई बाई टू, क्या देखो लेफ्ट बराबर राइट हो रहा है? इस सवाल का उत्तर है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल है, इस बार भी I S C 2021 में भी रिपीट करेगा। ये भी सवाल काफ़ी इंपॉर्टेंट है और मेरे अनुसार ये I S C 2021 में ये कमिंग सून है, मतलब I S C 2021 में ये सवाल आ रहा। अब मुझे बताना ये sine into sine inverse one बटा फाइव प्लस कॉस इनवर्स बराबर वन है तो एक्स बराबर वाई बाई ऑप्शन बनाएंगे। ये एक्स का तो ये चार में से कोई एक ही मान होगा, लेकिन सोचो जरा कि एक्स का क्या वैल्यू रखे जिससे ये लेफ्ट बराबर राइट हो जाए। अगर मैं एक्स का मान वन बाई टू रखूँगा तो ये लेफ्ट बराबर राइट नहीं होगा, एक बटा थ्री पे भी नहीं होगा, एक बटा फोर पे भी नहीं होगा, एक बटा ये फाइव पे हो जाएगा। आप कहोगे सर ये तो आप रट के आए हैं, नहीं देखो हमें पता है कि sine inverse x plus cosec inverse x बराबर पाई बाई टू तभी होता है जब थीटा का मान सेम सेम हो। अगर हम यहाँ पे दोस्त x का मान अगर हम ऑप्शन नंबर सी रख दें, यहाँ पे वन बाई फाइव रख दें तो ये थीटा थीटा सेम होगा और sine inverse x plus cos inverse x का फॉर्मूला बन जाएगा पाई बाई टू। मतलब बगल में है साइन, बगल में है साइन, ये बगल में है साइन और ये पूरे का जब हम x का मान वन बाई फाइव रखेंगे तो थीटा सेम होगा और sine inverse x plus cos inverse x का मान आ जाएगा पाई बाई टू और आप जानते हैं साइन नब्बे डिग्री का मान क्या वन, मतलब लेफ्ट बराबर क्या हो जाएगा राइट, यानी ऑप्शन नंबर सी को क्या किया सेटिस्फाइड किया। हम कहेंगे दोस्त टेन इनवर्स माइनस वन का मान, आप कहोगे सर टेन इनवर्स का एंगल नेगेटिव है माइनस उगलेगा पॉजिटिव, टेन में कितना डिग्री का मान वन होगा तो आप कहोगे सर पैंतालीस degree pi by four. Next question, hello दोस्त ये लेटेस्ट क्वेश्चन है, sine inverse x plus sine inverse y बराबर टू बाई थ्री है, तब कह रहा है cos inverse x plus cos inverse y का मान ज्ञात करो। Sine inverse x plus sine inverse y बराबर टू पाई अपॉन थ्री है तो cos inverse x plus cos inverse y का मान ज्ञात करो। ऑप्शन ए है पाई, ऑप्शन बी है pi by two, C pi by three, none of these. तो इसे हम सोचते हैं क्या करें, ऐसे तो हम चाहेंगे तो दो तीन सेकेंड में इसे हम बना सकते हैं, बट आप देखो sine inverse x plus sine inverse y two pi by three दिया है, cos inverse x plus cos inverse y बराबर व्हाट करा, मतलब इसका मान क्या होगा। हम व्हाट, ये दो नहीं है याद रखना, ये व्हाट है ज्ञात करना है। तो ये व्हाट को हम मान लेते हैं एक्स, ऐड, ऐड का मतलब जोड़ देते हैं। अगर हम जोड़ेंगे तो sine square, sine square हम जोड़ देते हैं दोस्त। तो कैसे जोड़ते हैं, कितना है, बच्चे ऐसे भी होते हैं जो कहते हैं साइन स्क्वायर कॉस स्क्वायर जोड़ना है तो ये प्लस में आ जाएगा, साइन स्क्वायर कॉस स्क्वायर बीच में प्लस है, प्लस दे दिए। फिर देखो ये साइन स्क्वायर कॉस स्क्वायर को जोड़ दिए, फिर इसको भी जोड़ दिए, हमने जोड़ दिया। अब मुझे बताना इसका फॉर्मूला क्या होता है, पाई बाई टू, क्योंकि थीटा थीटा क्या है सेम। फिर मुझे बताना इसका फॉर्मूला क्या होता है, पाई बाई टू, और ये आपके पास टू पाई बाई थ्री है प्लस एक्स। अगर हम इसे, अगर हम ऐसे करते हैं, ये पाई पाई कितना, अगर मुझे हर हर सेम है, अगर हर हर सेम हो तो फिर इनके जोड़ नहीं बनाना, जोड़ रहेगा जोड़ देंगे। पाई पाई कितना, टू पाई बाई थ्री, ये प्लस इधर आएगा minus two pi by three, और इजकल टू इधर क्या बचेगा एक्स, मुझे एक्स का ही मान चाहिए तो एलसीएम कितना हो जाएगा, इसे आप काट सकते हो, तो एलसीएम कितना हो जाएगा थ्री, तो तीन गुना pi, three pi minus three three cut जाएगा टू पाई, और यहाँ पे क्या है एक्स, थ्री पाई में से टू पाई जाएगा कितना पाई बाई थ्री। इस सवाल का उत्तर होगा पाई बाई थ्री, इस सवाल का उत्तर होगा पाई बाई थ्री। आप ऑप्शन नंबर सी को क्लिक कर सकते हैं। अगर आपके पास दिमाग होता तो आप एग्जाम में क्या करते, इसका मान निकालना, sine inverse x plus cos inverse x का मान pi by two, sine inverse x plus cos inverse x का मान पाई बाई टू, तो पाई बाई टू आधा हाफ प्लेट हाफ प्लेट जोड़ेंगे, हाफ प्लेट हाफ प्लेट जोड़ेंगे तो full plate plus equal to two pi by three, और इसको एक्स मान लेते तो ये two pi by three plus x हो जाता है। इसको इसमें घटा देंगे तो आंसर हो जाएगा पाई बाई थ्री। बट इतना आप फास्ट तभी कर पाओगे जब आपके पास प्रैक्टिस होगा, और इंटरमीडिएट का एग्जाम अब जस्ट लाइक कंपटीशन का एग्जाम हो गया, और इस तरह से आपको प्रैक्टिस करना चाहिए। Okay, next question, cos inverse, cos inverse cos तेरह पाई बाई सिक्स का मान ज्ञात करना। बहुत सारे ऐसे बच्चे होते हैं जो कि देखते हैं ओ इतना इजी सवाल, कॉस इनवर्स कॉस, तब उसका बच्चा बच्चा कहाँ है, ऑप्शन नंबर फर्स्ट। बट भाई हमने बताया था कॉस इनवर्स कॉस तब उसका बच्चा, बट बच्चा होना चाहिए जीरो से नाइन्टी डिग्री। क्या ये बच्चा है? नहीं। तो जब भी रेंज से बाहर हो तो उसको रेंज में लाएँगे, क्योंकि आंसर जीरो डिग्री से लेकर नब्बे डिग्री तक ही करना है। तो आइए स्टार्ट करते हैं।
कॉस इनवर्स कॉस, कॉस इसको तोड़ेंगे, तेरह पाई बाय सिक्स को हम ऐसे लिख सकते हैं, छः गुना पाई एक पाई, कहोगे सर सात पाई हुआ, मुझे पुराना कितना तेरह पाई, तो इसमें परिवर्तन नहीं करेंगे क्योंकि यहाँ पे जो भी होगा वो जीरो से नाइन्टी डिग्री होगा। इसमें हम दो से मल्टीप्लाई कर देते हैं, छः दूनी के बारह पाई एक पाई, कितना पाई तेरह पाई। ये मैं पार्ट थ्री में भी इस तरह का क्लास लिया हूँ, यहाँ से समझना दोस्त। कॉस तीन सौ टू पाई का मतलब होता है तीन सौ साठ, आपको पता होना चाहिए। कॉस तीन सौ साठ प्लस थीटा बराबर होता है कॉस थीटा, और तीन सौ साठ प्लस कौन सा क्वाड्रेंट में जाएगा, फर्स्ट क्वाड्रेंट, फर्स्ट क्वाड्रेंट में होता है आलिया, मतलब ऑल पॉजिटिव। तो कॉस इनवर्स कॉस तब उसका बच्चा किसमें है बच्चा नहीं है, ऑप्शन गलत दिए हैं, यहाँ पे होगा ये पाई बाय सिक्स। इस सवाल का उत्तर क्या होगा pi by six. Next question जो हमारे एग्जाम में एक बार नहीं हर साल आ रहा है, इस क्वेश्चन को देखना भाई, ये क्या सवाल है, क्या सवाल है दोस्त, हर साल आईएससी का एग्जाम में आता है और बहुत सारे बच्चे तो एकदम देख के सवाल खुश हो जाते हैं कि कॉस इनवर्स कॉस तब उसका बच्चा ऑप्शन ए, व्हाट ये गलत है। और बहुत सारे बच्चे सोचते हैं अगर होशियार हो जाते तो सोचते हैं नहीं इतना बड़ा बच्चा नहीं होगा, तो वो इससे नहीं क्लिक करके इस ऑप्शन को तो देखते ही नहीं है, इस, इससे या इससे क्लिक कर देते हैं। और दरअसल इस सवाल का उत्तर होगा पाई बाय सिक्स। कैसे दिखाते हैं sir, cos inverse cos seven pi by six को हम ऐसे लिख सकते हैं, लिखने में क्या प्रॉब्लम है क्योंकि ये भिन्न के जोड़ है, इसको हल करेंगे तो सेवन पाई बाय सिक्स आएगा, आएगा ना भाई। सिक्स गुना पाई में एक पाई जोड़ेंगे सेवन पाई बाय सिक्स, पाई का मतलब एक सौ अस्सी, तो कॉस एक सौ अस्सी plus theta cos theta no change, एक सौ अस्सी प्लस कौन सा क्वाड्रेंट होता है थर्ड क्वाड्रेंट, थर्ड क्वाड्रेंट में टाइगर श्रॉफ मतलब टेन कोड पॉजिटिव, बाकी सब नेगेटिव, यहाँ पे माइनस आएगा। और अगर हम आपसे पूछेंगे दोस्त कॉस इनवर्स का एंगल, तो आप बोलोगे minus cos pi by six, और मैं आपसे पूछूंगा कॉस का एंगल तो आप पाई बाय सिक्स बोलोगे। तो कॉस इनवर्स का अगर एंगल नेगेटिव हो, पाई में घटाने पे उसका एंगल पॉजिटिव होता है। कितना बार समझाए होंगे दोस्त, अगर आपको अभी भी समझ में नहीं आता तो प्लीज़ पार्ट वन और टू देख लें। कॉस इनवर्स कॉस तब उसका बच्चा, और यहाँ से हम कहेंगे सिक्स पाई में से एक पाई जाएगा कितना, five pi by six. Okay, यानी इस सवाल का उत्तर होगा फाइव पाई बाय सिक्स। उम्मीद करते हैं कि आपको ये सवाल याद हो गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्त, tan inverse root three minus sec inverse minus two, मान याद करना। तो आप सबसे पहले इस तरह का जो भी सवाल आते हैं उसका एंगल चेक करना पड़ता है। जैसे कि टेन इनवर्स का एंगल क्या है, पॉजिटिव, तो टेन इनवर्स वेटिंग करेगा टेन का, टेन में कितना डिग्री का मान रूट थ्री होगा, तो आप कहोगे सर पाई बाई सिक्स।
मतलब साठ डिग्री का मान माइनस घेर देंगे क्योंकि जहर है। सेक इनवर्स का एंगल नेगेटिव है, पाई में घटाने पे उसका एंगल पॉजिटिव, जब पाई में हम घटाते हैं तो कुछ नहीं होता, ये जो माइनस टू है वो प्लस टू हो जाएगा। अब बताओ सेक में कितना डिग्री का मान दो होगा, तो आप कहोगे सर यानी कॉस साठ डिग्री का मान एक बटा दो, मतलब सेक टू का मान होगा साठ डिग्री, और साठ डिग्री को बोलते हैं पाई बाई थ्री। जब इसे आप हल करोगे दोस्त तो ये minus minus plus pi by three plus pi by three हो जाएगा, टू पाई बाई थ्री को पाई में घटाएंगे, यानी सवाल का ओवरऑल उत्तर आएगा pi by minus pi by three. Next question, अब बताना इसको लॉजिक से हल करना, ठीक है, बाई ऑप्शन। कहता है साइन इंटू टेन इनवर्स का मान क्या होगा। हम आपको एक बात बताए हैं, साइन इंटू टेन इनवर्स बराबर इसका मान क्या होगा, बाई ऑप्शन हल करो। देखो साइन बेटिंग करेगा, हमेशा याद रखना भाई कि साइन बेटिंग करेगा साइन इनवर्स, साइन कभी भी टेन इनवर्स का बेटिंग नहीं करेगा, गंदी बात। साइन बेटिंग करेगा साइन इनवर्स। और आपको पता है, आपको पता होना चाहिए, लॉजिक समझो, इसके नीचे कुछ नहीं मतलब वन है, इसके नीचे कुछ नहीं मतलब वन है, है ना। और टेन जो बना होता है दो चीज होता है, ऊपर वाला लम होता है टेन में और नीचे वाला आधार होता है टेन में। साइन, साइन, अब देखो टेन में ऊपर वाला लम होता है, नीचे वाला आधार होता है। और टेन इनवर्स को अगर हम साइन इनवर्स में कन्वर्ट करेंगे तो ऊपर हमें लम चाहिए और नीचे हमें कर्ण चाहिए, बस काम बन गया। ऑप्शन देखो, ऊपर हमें लम चाहिए, यानी लम हमें पता है कितना, एक्स। जो भी हमारा उत्तर होगा उसका ऊपर वाला एक्स होगा। क्या इसमें है? ये हो सकता है, बट ये गलत, ये भी गलत, ये भी हो सकता है। मतलब दो ऑप्शन हो सकते हैं, क्योंकि साइन में ऊपर लम होता है और लम हमारा एक्स है, तो इसमें भी ऊपर एक्स है, इसमें भी। नीचे चाहिए कर्ण, और कर्ण का मतलब होता है कर्ण निकालना है मतलब प्लस, क्योंकि कर्ण का मतलब प्लस, लम निकालना या आधार माइनस का केस। यानी कर्ण जब भी निकलता है तो रूट अंडर लम स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर, बीच में क्या आता है प्लस। क्या बाबू इसमें प्लस है? खत्म। क्या इसमें प्लस है? इस सवाल का हंड्रेड परसेंट उत्तर ये है। वीडियो ज़्यादा लंबा हम नहीं करेंगे, उम्मीद करते हैं इस तरह से अगर आप objective को सोल्व करते हो तो यकीन मानो यार आप मात्र तीस मिनट में पूरे साठ क्वेश्चन को आप हल कर सकते हो, ये मेरा वादा है। अगर आप हमसे पूरा क्लास किए हो मैथ का तो ये कंफर्म है कि तीस मिनट में आप पूरे पचास क्वेश्चन को हल कर सकते हो, क्योंकि हम बार-बार बोल रहे हैं कि पचास में चालीस क्वेश्चन ऐसे आते हैं जो जो फालतू सवाल टाइप का रहता है, एकदम बहुत नुनू की तरह एकदम इजी इजी सवाल होते हैं। बस दस सवाल ही ऐसे होते हैं जिसमें हमें प्रोसेस लगाना पड़ता हो। तो इनवर्स का कोई भी सवाल objective हो या सब्जेक्टिव हो, वो कोई भी बुक हो, केसे सिन्हा, एनसीईआरटी बुक, आप हमें कमेंट करें और हम उसका वीडियो फिर से आपको बना के देंगे। तब तक के लिए बाय। इसी तरह से आप objective हल करें। बाय।